मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, पूजनीय पंडित जी ने अपनी कथा में एक उपाय बताया है जिसे हम नवरात्र में यदि करते हैं तो कोई हमारा यदि पैसा वापस नहीं दे रहा है, हमारा कहीं पर धन अटका हुआ है, कोई कार्य किया था मगर उसका धन अटक चुका है, वह आप तक नहीं पहुंच पा रहा है, ऐसे में आपको नवरात्र में एक मौका मिला है। आप यह उपाय करके अपना अटका हुआ पैसा वापस ला सकते हैं। कुछ ही समय में वह पैसा वापस आ जाएगा, वह आदमी स्वयं ही आपको पैसा वापस ला कर देगा। अगर आपकी कोई मनोकामना है उसके लिए भी आप यह उपाय कर सकते हैं। आपको क्या करना है, नवरात्रि की किसी भी दिन नवरात्रि में आप शिव मंदिर जा सकते हैं और शिव जी के समक्ष यह उपाय कर सकते हैं। यदि आप नवरात्रि में सोमवार के दिन यह उपाय करते हैं तो अति उत्तम होगा। आपको क्या करना है, ग्यारह आम के पत्तों की डाल लेनी है। आपको एक डाल ले लीजिए जिसमें आम के पत्ते हों ग्यारह, साफ पत्ते हों, देखिएगा, उसे साफ कर लीजिए, जल से धो लीजिए, शुद्ध जल से गंगा जल छिड़क लीजिए और उन पत्तों को थोड़ा सा इकट्ठा करके उस पर आप कलावा बांध दीजिए। कलावा बांध दीजिए और जो डगान निकली हुई होगी उसमें आप शहद लगा दीजिए। शहद लगाकर आप शिव मंदिर जाइए। शिव मंदिर में आपको किस स्थान पर यह चढ़ाना है, आपको यह चढ़ाना है अशोक सुंदरी की जगह पर। कैसे चढ़ाएंगे, जो डंडी है आम के पत्ते की, जो डांट है उसको आप शिवलिंग की तरफ रखें और जो पत्ते हैं उसे अशोक सुंदरी नीचे की तरफ रखें। आपको इस तरीके से करनी है और भगवान शिव से कामना करनी है कि जो आपका अटका हुआ धन है, किसी से लेना है या किसी को देना है, वह जल्द से जल्द हो जाए। अगर आप यह कामना करते हैं तो आपका कार्य ज़रूर से ज़रूर हो जाएगा। और आप एक कार्य और कर सकते हैं, जो आपने ये चढ़ाया है, ये आम के पत्तों का उपाय किया है, उसमें से थोड़ा सा शहद आप किसी कपड़े में या किसी कागज़ में लगाकर अपने धन वाली जगह पर भी रख सकते हैं, जिससे आपका धन बढ़ेगा और आपका व्यापार अच्छा चलेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में जय माता दी, Shree shivay namastubhayam, Om namah shivaya लिखकर मुझे बताइएगा। अगर आप और भी ऐसे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके मुझे बताइएगा। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, जय माता दी।